मध्यब्रदेश के घरगुन जीले के निजी स्कूलों की फेस, पुस्तक और अन्य मनमानी रोकने के लिए शाषन ने स्कूल संचालकों से पिछले तीन साल का रिकोर्ड मांगा है संचालकों को 8 जून तक पिछले तीन साल के फेस संबंदित रिकोर्ड अन्लाइन अप्लोड करना अनिवारी होगा अगर ऐसा नहीं होता है तो इन स्कूल संचालकों पर भारी जुर्माने की कारवाही की जाएगी इस प्रक्रिया की जानकारी को लेकर रहिवार को उतकरष्ट स्कूल में बैठक रखी गई जिसमें जीला जुक्षा अधिकारी एसके कानूडे ने स्कूल संचालकों को हिदाया दी कि वे समय सीमा में अनिवारी रूप से जानकारी अप्लोड करे इसमें लाग परवाही बरदाश्ट नहीं होगी इस स्कूल संचालकों ने इस बैठक में पॉर्टल पर मांगी जा रही जानकारी को लेकर सवाल किये जिसमें उन्होंने कहा कि इस जानकारी का सारोजनिक होने पर दूर उप्योग हो सकता है इसके अलावा RTE की लंबित फीस प्रतिपूर्टी की भी मांग की जिला शुक्षा अधिकारी ने कहा यदि किस स्कूल को फीस आधि अप्लोड करने में कोई समस्या आ रही है तो उसके बारे में विभाग से संपर कर सकते हैं फीस का निरधान किया गया है और आठ जुन तक का समय उनको दिया गया है कि आठ जुन तक वो पोटल पर अपनी पिछली 2020 चे लगा के अभी तक की इंटरी पोटल पर करना है अधिक रिपोर्ट के आधार पर तो इसके लिए हमने बेठक रखी है और अन जो लंबीत कारे थ और एक सब्का का हमें उसमें को करना है अगर समय सिवा में यह करते हैं यह कारिपूर नहीं करते हैं तो इनके खिलाव सक्त यार्मइट की जाएगी संचाला को समस्या का समाधान हमने उनको निर्देशित कर दिया कि आपको कोई समस्या आप इसमें आके बात करें हम उनका समाधान करेंगे सासन से फीश निर्दान करा है जिन विद्धालों का नामंकन दो हजार से अधिक है उनको पांस हजार रुपे जमा करना है और जिनकी दरसंग्या एक हजार एक से दो हजार तक है उनको तीन हजार देना है जिन विद्धालियों किस नामंगन पांसो एक से एक हजार है उनको दो हजार देना है और जिनकी दरसंग्या पांसो है उनको एक हजार देना है और यह सम